नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और जैसा कि पिछली कुछ वीडियोस से मैं आपको बता रहा हूँ कि कुंडली देखते वक्त हमें क्या-क्या बातें ध्यान में रखनी चाहिए, तो आज भी उसी सीरीज में आगे बढ़ते हुए कुछ पॉइंट्स मैं आपको और बताऊँगा जो कुंडली देखते वक्त आप उन पॉइंट्स को अगर ध्यान में रखेंगे तो आप बहुत अच्छी कुंडली देख पाएँगे, इसमें कोई संदेह नहीं है। फल कैसे देखते हैं, ये हमारा मेन क्वेश्चन है कि मान लीजिए कि बारहवें भाव का स्वामी आठवें भाव में गया, तब कैसे देखें? बारहवें भाव का स्वामी यदि आठवें भाव में गया तो उसके क्या रिजल्ट होंगे? बारहवां भाव किस किस चीजों को रिप्रेजेंट करता है? वो रिप्रेजेंट करता है व्यय को, जेल यात्रा को, शैया सुख को, अस्पताल के खर्चों को, हम ये जानते हैं। और आठवें भाव का स्वामी या आठवां भाव हमारा बताता है कलह के बारे में, पीड़ा के बारे में, रोग के बारे में, चोट के बारे में, अचानक लाभ हानि के बारे में, पैतृक संपत्ति के बारे में और गूढ़ रहस्य जो होते हैं, सीक्रेटिव चीज जो होती है उनके बारे में। तो कहने का मतलब यह है कि यदि बारहवें भाव का स्वामी आठवें भाव में चला गया तो रिजल्ट तो वो आठवें भाव के देगा। पहली बात तो ये देखिए कि किसी भी भाव का स्वामी अगर छठे, आठवें, बारहवें भाव में जाए तो उस भाव की हानि हो। तो सिंपल सिद्धांत है। अब सिंपल सिद्धांत है तो उसके लिए क्या हुआ कि बारहवें भाव का स्वामी आठवें भाव में गया तो बारहवें भाव की हानि होगी, यानी आपका अननेसेसरी व्यय होगा, जेल यात्रा हो सकती है, शैया सुख में कमी आ सकती है, अस्पताल के खर्चे आपके बढ़ सकते हैं बीमारी के ऊपर। तो ये तो बारहवें भाव को नुकसान हुआ। उसके अलावा वो और क्या नुकसान करेगा, क्योंकि आठवां भाव कलह का है तो कलह से आपके घर में परेशानी होगी, पीड़ा से परेशानी होगी, चोट से परेशानी होगी, क्योंकि वो आठवें भाव में गया। अब वो आठवें भाव के रिजल्ट भी देगा। आठवें भाव के रिजल्ट देगा तो कहाँ से देगा? वो फल देगा बारहवें भाव को रिसोर्स बनाकर। आठवें भाव के रिजल्ट देते समय वो फल बारहवें भाव को सोर्स बनाकर देगा। तो बारहवां भाव व्यय है, तो व्यय की वजह से क्लेश घर में होगा, हॉस्पिटल एक्सपेंडिचर की वजह से मृत्यु कारक कष्ट होगा, और किसी भी नेगेटिव चीज की वजह से आपको गूढ़ रहस्य प्राप्त होगा। ये सब चीजें होंगी। तो हमको यही ध्यान रखना है कि किस भाव का स्वामी किस भाव में गया है। तो जिस भाव में गया है रिजल्ट तो वो उसी के देगा, लेकिन वो सोर्स बना के देगा जिस भाव का वो स्वामी है उसके रिजल्ट को वो सोर्स बना के देगा। वो भी ध्यान में रखना बहुत आवश्यक है। आप चलिए इससे आगे मैं बताता हूं आपको कि चौसठवां नवांश क्या है। बड़ा इंपॉर्टेंट है। हम लोग बात करते हैं कि चौसठवें नवांश पे अच्छा नहीं होता, स्वास्थ्य के लिए परेशानी होती है, हेल्थ के लिए परेशानी होती है, बट देखते कैसे हैं। हालाँकि चौसठवें नवांश पे मैंने आपके लिए एक वीडियो पहले भी बनाई है, बट उसी, उसमें थोड़ा डिटेल में मैंने आपको बताया है। यहाँ पर मैं आपको थोड़ा शॉर्ट में बताता हूँ कि आपको डी नाइन कुंडली देखनी है। दो चार्ट होते हैं, एक डी वन एक D nine. D nine chart नवांश चार्ट होता है। तो नवांश चार्ट देखिए, लगन से चौथे भाव में जो राशि होगी वो आपकी चौसठवां नवांश कहलाएगी। क्योंकि चौसठवां नवांश देखने के दो तरीके हैं, या लगन से देखें या चंद्र से देखें। दोनों की ही इंपॉर्टेंस है, दोनों की ही समान महत्ता है, दोनों की तरह ही, दोनों से ही आप देख सकते हैं। तो डी नाइन कुंडली में लगन से चौथे भाव में जो राशि हो वो चौसठवां नवांश कहलाती है। और इसी प्रकार उस कुंडली में जहाँ चंद्रमा बैठा हो उससे चौथे भाव में जो राशि हो वो भी चौसठवां नवांश कहलाती है।
अब ये कैसे देखें? मान लो कि लगन कुंडली के आठवें भाव में राशि कर्क है, लगन कुंडली के आठवें भाव में राशि कर्क है और डी नाइन में लगन से चौथे भाव में राशि मीन है, तो मीन चौसठवां नवांश हुआ। कहने का मतलब यह है, जब भी कोई ग्रह, पाप ग्रह बेसिकली कर्क राशि में गोचर करेगा, क्योंकि लगन कुंडली के आठवें भाव में कर्क राशि है और चौसठवां नवांश वहीं से बनता है, एक राशि में नौ नवांश होते हैं, तो आठवें भाव में आया, सात भाव में तिरसठ नवांश हुए, आठवें भाव में चौसठवां नवांश हुआ। तो लगन कुंडली के आठवें भाव में कर्क राशि है, तो जब कर्क राशि के ऊपर से कोई भी पाप ग्रह गोचर करेगा, शनि हो, मंगल हो, राहु हो, केतु हो, सूर्य हो, तो और वो उतने डिग्री पे आ जाएगा कर्क राशि में कि जिससे नवांश कुंडली में लगन से चौथे भाव में मीन राशि आए तो निश्चित रूप से कष्ट होगा, क्योंकि हम लोग नवांश कुंडली डिजाइन करते हैं डी वन चार्ट के थ्रू ही। तो डी वन चार्ट के आठवें भाव की राशि में यानी कर्क राशि में जब वो गोचर करेगा और वो उतने डिग्री पर आ जाए कि कर्क राशि से आठ लगन से चौथे भाव में डी नाइन चार्ट में मीन राशि बन जाए तो निश्चित रूप से कष्ट होगा। तो ये आपको ध्यान रखना है। दूसरी चीज, कुंडली में शुभ योगकारी व पूर्ण योगकारी ग्रह क्या होते हैं, ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। शुभ ग्रह जो होते हैं, तीन तरह के ग्रहों ग्रहों को हमने तीन हिस्सों में बांटा हुआ है, शुभ, योगकारी, पूर्ण योगकारी, और चौथा हिस्सा तो मालूम है कि जिसकी ना शुभ है, ना योगकारी है, ना पूर्ण योगकारी। अशुभ ग्रह, अशुभ ग्रह वर्ष के हिसाब से, यानी जो कुंडली है उस कुंडली के भावों के हिसाब से अशुभ ग्रह की बात कर रहे हैं। यहाँ पर शुभ ग्रह जो होगा वो आपका शनि भी हो सकता है, ये नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह की बात नहीं हो रही है, ये तात्कालिक रूप से शुभ ग्रह या अशुभ ग्रह की बात हो रही है। तो शुभ ग्रह जो होते हैं वो सभी केंद्रों के स्वामी, कुंडली में जो केंद्र हैं उनके स्वामी, यदि वो लग्नेश के मित्र हैं या त्रिकोण के स्वामी जिनकी मूल त्रिकोण राशि छठे स्थान में, ऐसे केंद्र के स्वामी जो लग्नेश के मित्र हों या ऐसे त्रिकोण के स्वामी जिनकी मूल त्रिकोण राशि छठे भाव में हो, तो वो शुभ ग्रह कहलाते, कुंडली के लिए शुभ होते। योगकारी ग्रह कौन से होते हैं? योगकारी ग्रह वो ग्रह होते हैं जो त्रिकोण के स्वामी हो और जिसकी मूल त्रिकोण राशि छठे भाव में ना हो, मूल त्रिकोण राशि जिसकी छठे भाव में ना हो, ऐसे ग्रह योगकारी ग्रह कहलाते हैं। पूर्ण योगकारी ग्रह कौन से होते हैं? ऐसे ग्रह जो केंद्र के स्वामी भी हो और त्रिकोण के स्वामी भी हो, जिनकी एक राशि केंद्र में हो, एक राशि त्रिकोण में हो, वो पूर्ण योगकारी ग्रह कहलाता है। जैसे कर्क, कर्क लगन में मंगल कहलाते हैं, सिंह लगन में मंगल कहलाता है, वो केंद्र का स्वामी भी होता है, त्रिकोण का स्वामी भी होता है। तो ऐसा ग्रह जिसकी एक राशि केंद्र में हो दूसरी राशि त्रिकोण में हो, तो वो पूर्ण योगकारी ग्रह कहलाता है। उसके अलावा छठे, आठवें, बारहवें भाव के स्वामी तो हम जानते ही हैं कि वो अशुभ ग्रह हमारे कहलाते हैं। अब कुंडली देखते वक्त हमें, मैंने पीछे ही बताया है आपको, फिर दोबारा से रिपीट कर देता हूं कि भाव देखें, भावेश देखें कि भावेश जो है भाव का स्वामी, अगर हम चौथे भाव की स्टडी कर रहे हैं तो हम ये देखें कि चौथे भाव का स्वामी कहाँ गया, किसके साथ बैठा है और कहाँ गया है। अगर वो छठे भाव के स्वामी के साथ या आठवें भाव के स्वामी के साथ या बारहवें भाव के स्वामी के साथ बैठा है तो आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। छठे के साथ बैठा है तो संघर्ष देगा, आठवें के साथ बैठा है तो कलह देगा, नवे भाव के स्वामी के साथ बैठा है तो आपको भाग्य में उदय कराएगा, पांचवें भाव के स्वामी के साथ बैठा है तो प्रेम देगा, बारहवें भाव के स्वामी के साथ बैठा है तो आपका खर्चा कराएगा, क्योंकि जिस जो ग्रह जिस भाव के स्वामी के साथ बैठा है तो उसके हिसाब से ही उसके अंदर आ, उसकी उसका कर्म होगा करना। अगर छठे के साथ बैठा तो छठा भाव, छठे भाव का स्वामी संघर्ष कराता है तो संघर्ष उस भाव से संबंधित संघर्ष आपको होगा। अगर पांचवें भाव का स्वामी मान लिया या चौथे भाव का स्वामी जो सुख भाव का स्वामी है छठे भाव के स्वामी के साथ बैठ गया तो सुख के लिए संघर्ष होगा। तो यही ध्यान रखना, चौथे भाव का स्वामी यदि बारहवें भाव के स्वामी के साथ बैठ गया तो चौथे भाव का सुख का व्यय हो गया, यानी आपको दुख होगा जीवन। तो वो चीज भी आपको देखनी जरूरी है। फिर आपको कारक देखना है, हर भाव का एक कारक होता है, वो मैंने आपको बताए हुए हैं वीडियो में, कुंडली में पीछे। और नहीं देखे हैं तो आपने पुरानी जो कुंडली कैसे देखे वाले चार्ट्स हैं, वो वीडियोस हैं, उसको एक बार देख लीजिए तो आपको आइडिया हो जाएगा। तो उसमें कारक देख लीजिए, कारक देखिए कि कारक किस भाव में गया है, कुंडली के केंद्र में है, त्रिकोण में है, लाभ भाव में है, छठे आठवें बारहवें भाव में या दूसरे या तीसरे भाव में, कहाँ पर कारक गया है वो देखिए। भावत भवम का सिद्धांत लगाइए। चौथे भाव की स्टडी कर रहे हैं तो चौथे से चौथा देखिए, पांचवे की स्टडी कर रहे हैं तो पांचवे से पांचवा भाव देखिए। इन सबको देखने के बाद फिर त्रिकोण की स्थिति देख, दशा और महादशा देखे, किसकी दशा चल रही है, किसकी महादशा चल रही है। तीनों त्रिकोणों की स्थिति में क्या देखना है कि तीनों त्रिकोण के स्वामी जो हैं वो छठे आठवें बारहवें भाव में तो नहीं बैठे, क्योंकि त्रिकोण के स्वामी हो गए, अगर वो छठे भाव में या आठवें भाव में या बारहवें भाव में चले जाएं तो उनका नुकसान हो जाएगा, इतने अच्छे ग्रह होते हुए। तो वो भी ध्यान में रखना चाहिए कि तीनों त्रिकोणों के स्वामी, क्योंकि पहला पांचवा नवा हमारा त्रिकोण होता है, उनके स्वामी किस भाव में बैठे हैं और दशा और जनदशा किस ग्रह की है। तो ये चीज अगर आप याद रखेंगे तो आपको निश्चित रूप से कुंडली को प्रेडिक्ट करने में बहुत सहायता मिलेगी। कुछ पॉइंट्स मैं आपको बता देता हूं इस वीडियो को खत्म करने से पहले कि शुक्र की दशा जब होती है, जो टीन एज में आए, जिसे टीन एज बोलते हैं ना, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, इस एज में बच्चों पे आए तो बच्चे लापरवाह होने के चांसेस होते हैं। तो ध्यान रखना चाहिए कि शुक्र की महादशा कहीं टीनेज में तो नहीं। मंगल की दशा महादशा आए तो आदमी को एनर्जेटिक बनाती है, शनि की दशा आए तो वो थोड़ा स्लो और नेगेटिव बन जाता है, सूर्य की दशा आए तो वो डिसिप्लिन बन जाता है, और गुरु की दशा आए तो वो बहुत समझदार और ज्ञानवान बन जाता है। शुक्र की दशा आए तो इंसान की कामनाएं बढ़ जाती है। तो ये कुछ बातें मैंने आपको बताई जो आपको ध्यान रखना बहुत जरूरी है। इन बातों को आप ध्यान रखेंगे तो आपको कुंडली प्रेडिक्ट करने में बहुत आसानी। इसके अलावा हम नवंबर के फर्स्ट वीक में एडवांस astrology का कोर्स करने जा रहे हैं। आप लोगों में जो भी इंटरेस्टेड हो वो अपना दिए गए नंबर पे संपर्क करके अपना नामांकन करा सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।